Rakshabandhan पर निबंध। भाई बहन का प्रेम कमाल, इतिहास है इसका बेमिसाल। सबको याद दिलाने आता Rakshabandhan हर एक साल। Rakshabandhan हर वर्ष भाई और बहन के बीच अटूट प्रेम की याद दिलाने आता है। इस दिन बहन अपने भाई की कलाई पर एक बंधन ही नहीं, बल्कि अपनी रक्षा को सुनिश्चित करने का वचन लेती है। बदले में अपने भाई की खुशहाली की कामना और प्रार्थना करती है। सदियों से यह पर्व का अपना अलग महत्व रहा है। आज के इस दौर में भी Rakshabandhan बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। इस पवित्र त्यौहार का अपना अनोखा इतिहास है। प्राचीन युग से यह भाई और बहन के बीच के पावन प्यार का प्रतीक रहा है। एक धार्मिक मान्यता के अनुसार भगवान श्री कृष्ण Draupadi की लाज बचाने के लिए साक्षात प्रकट हुए और अपने भाई का राजधर्म का निर्वहन किया। तब से यह पर्व Rakshabandhan के रूप में पूरे भारतवर्ष में मनाया जाता है। भाई और बहन इस त्यौहार का साल भर से इंतज़ार करते हैं। बहन कई दिन पहले से अपनी पसंद की Rakhi खरीदती है। इस दिन सुबह सुबह बहन तैयार होकर हाथों में Rakhi और थाली सजाकर अपने भाई को Rakhi बांधने के लिए तत्पर रहती है। अगर भाई उससे दूर होता है तो वह दूरी तय करके अपने भाई के घर जाती है और उसकी कलाई पर Rakhi बांधती है। कई बार ऐसा संभव ना होने पर भाई भी पूरी तैयारी करके अपनी बहन से Rakhi बंधवाने के लिए उसके घर जाता है। अगर भाई और बहन के बीच की दूरी बहुत होने पर भी Rakshabandhan के उत्साह में कोई कमी नहीं आती है। बहनें डाक द्वारा अपने भाइयों को Rakshabandhan से कई दिन पहले Rakhi भेजती है, जिससे कि Rakshabandhan के दिन उनके भाइयों के हाथों पर Rakhi सुसज्जित रहे। जिस तरह भाई और बहन का प्रेम पवित्र और अटूट है, उसी तरह लोगों की इस त्यौहार में आस्था बरकरार है और हमेशा रहेगी। बेशक Rakhi का स्वरूप बदल सकता है, पर इसका महत्व और प्रासंगिकता कायम रहेगी। तो ये थी एक Rakshabandhan के ऊपर निबंध। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।